अस्सलाम वालेकुम digital nomads, क्या हाल चाल है? अगर आप लोगों ने digital nomad visa लिया है तो आप बड़ी आसानी से UAE में PayPal का अकाउंट create कर सकते हैं। और किस तरह से क्रिएट करना है इस video में मैंने सोचा कि आप लोगों को बताता चलूँ। तो PayPal create करने के लिए सबसे पहले आप लोगों के पास दो चीज़ें होना लाजमी हैं और वो ये हैं बैंक अकाउंट एंड सेकेंडली आपका जो डेबिट कार्ड है। अच्छा, बैंक अकाउंट ओपन करवाने के लिए ना आपके पास दो ऑप्शन है। The first one is Mashreq. Mashreq के लिए मैंने video भी बनाई थी, आपको पता है एक दिन में आपका अकाउंट बन के आ जाता है। और सेकंड ऑप्शन है Emirates NBD. इसके ऊपर भी मैंने video बनाई थी, लास्ट video में मैंने बताया था कि Emirates NBD का अकाउंट कैसे क्रिएट करना है। तो अब क्वेश्चन ये है कि PayPal को किस से अप्रूव करवाना है या कौन सा बैंक हमने लिंक करना है। तो मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि Emirates NBD वाला जो आपका कार्ड है और जो बैंक है वो लिंक कीजिएगा, क्योंकि जो Mashreq है उसकी इतनी ज़्यादा वैल्यू नहीं है, इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है PayPal के सामने। PayPal जब ये देखेगा कि यार ये डिजिटल अकाउंट को लिंक कर रहा है तो शायद वो आपके अकाउंट के साथ प्रॉब्लम करे, मगर जब आप NBD का अकाउंट लिंक करेंगे तो वो आपके सारी चीज़ों को ज़्यादा वैल्यू देगा, इंपॉर्टेंस देगा और आपके अकाउंट को ब्लॉक नहीं करेगा। सो सेकंड नंबर पर अब ये प्रोसीजर कैसे चलेगा, uh, सबसे पहले तो मैं आपको स्क्रीन पे लेकर चलता हूँ और वहाँ पर दिखाता हूँ कि ये process कैसे चलाना है। सबसे पहले जैसे ही आप लॉगिन करते हैं तो इस वक्त आप देख सकते हैं कि अकाउंट का स्टेटस इस वक्त बिल्कुल सही है, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं आ रही कि भाई आ, कोई प्रॉब्लम हो। NBD का अकाउंट मैंने यहाँ पर लिंक कर दिया है। जैसे ही आप अकाउंट create करेंगे तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आ रहा होगा कि आप लिंकिंग करें। अकाउंट create करने में आपसे बेसिक इन्फॉर्मेशन पूछता है जिसमें फ़ोन नंबर वगैरह है, लोकल जो है वो वेरिफिकेशन के लिए सारी चीज़ें पूछेगा तो वो आपने प्रोवाइड कर देनी है। पर आप देख सकते हैं कि इनवॉइस का भी फीचर मौजूद है। यहाँ पर अगर मैं क्रिएट एन इनवॉइस के बटन पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर ये पूछेगा कि ये क्लाइंट की ईमेल क्या है और कस्टमर आप क्रिएट करें। नेम है जी Shajeel अफजल let's suppose, और ईमेल है appsol three sixty Shajeel at Shajeel dot Afzal at Gmail dot com, ठीक है। और ये ऐड कर दें। ऐड करने के बाद जो आपने आइटम जो आपने सेल करनी है वो क्रिएट करें। यहाँ पर let's suppose service है, सर्विस में आप बताएं जी कंसल्टेशन है इसकी, इसके अंदर आप बता दें जी आवर्स कितने हैं, वन आवर है, रेट क्या है, let's suppose fifty dollars हैं। तो ये राइट साइड पर आप देखें कि इसकी इनवॉइस का प्रीव्यू भी आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। अगर हम ऐड करते हैं, ये जब क्लाइंट को रिसीव होगा तो वहाँ पे वो क्लिक करेगा और अपने क्रेडिट या फिर डेबिट कार्ड से आसानी से पे कर सकता है। सो यहाँ पर ईमेल प्रीव्यू भी है। So let's send an invoice and see के ये कैसे रिसीव हो रहा है। यहाँ पर अगर देखें सेंड के बटन पे क्लिक करते हैं। इसके अलावा इसने ये भी ऑप्शन दिया है कि आप कॉपी लिंक कर सकते हैं और अपने क्लाइंट के साथ शेयर कर सकते हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक इनवॉइस मुझे रिसीव हो चुकी है। इमेजिन ये मेरा आपका क्लाइंट है और अब क्लाइंट इस लिंक के ऊपर क्लिक करेगा और अपने कार्ड से पे कर देगा। तो let me show you how client will pay और पेमेंट। क्लाइंट जैसे ही लिंक के ऊपर क्लिक करेगा तो उसको इस तरह से ये इन्फॉर्मेशन शो होगी जिसमें आपका एड्रेस, आपकी ईमेल और फ़ोन नंबर वगैरह मेंशनड है। तो यहाँ पर वो डेबिट कार्ड के बटन पे क्लिक करेगा या गूगल पे या एप्पल पे के बटन पे क्लिक करेगा तो यहाँ तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने पेमेंट कर दी है और ये पेमेंट पेड हो चुकी है और ये सारी चीज़ें सही से काम कर रही हैं। तो अगेन अगर हम दोबारा से अपने PayPal में जाते हैं और PayPal में जाकर उसको रिफ़्रेश करते हैं, होम पे जाते हैं, तो आप देख सकेंगे कि ये स्टेटमेंट, ये जो पेमेंट है वो हमारे पास रिसीव हो चुकी है। फोर्टी एट डॉलर्स हमारे अकाउंट में आ चुके हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये पेमेंट रिसीव हो चुकी है वैलेट के अंदर और अब हम इसको जो है वो कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं पेमेंट्स के लिए भी या रिसीव करने के लिए भी, या फिर इसको ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं अपने लोकल बैंक में। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है कि जब भी आप PayPal का अकाउंट क्रिएट करेंगे तो आप समझेंगे कि आपकी सारी वेरिफिकेशन हो गई है, क्योंकि इसने कोई आपसे वेरिफिकेशन नहीं की। मगर जब तक आप ट्रांजैक्शन नहीं करते ये वेरिफिकेशन नहीं करता। तो जैसे ही आप अकाउंट क्रिएट कर लें तो एक छोटी सी ट्रांजैक्शन करें, किसी के पास फाइव डॉलर की टेन डॉलर की ट्रांजैक्शन ऑनलाइन करके देखें। मैं अपवर्क पे बहुत सारे फ्रीलांसर्स को हायर करता हूँ, तो मैंने उसको पे करने के लिए किसी को PayPal की जो है ना ट्रांजैक्शन को यूज़ किया, मगर वहाँ पर वो रुक गया और मैंने सोचा कि शायद ये मेरे अकाउंट के साथ इशू हो गया है, अब ये ब्लॉक कर देंगे या फिर कोई मसला क्रिएट करेंगे। मगर एक्चुअल में तब मेरी एक्चुअल जो वेरिफिकेशन का process स्टार्ट हुआ। उसके बाद उन्होंने मेरे से कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगे और इसके अलावा उन्होंने कार्ड को वेरीफाई करने के लिए एक टेस्ट ट्रांजैक्शन की और कॉल की बाकायदा। वहाँ पर चैट का ऑप्शन आएगा, जब आपका ये मसला बन जाएगा फर्स्ट ट्रांजैक्शन में वो आपको कहेंगे कि आपकी वेरिफिकेशन नहीं हुई हुई, तो आपको वो ऑप्शन देंगे कि आप कॉल बैक कर सकते हैं। तो मुझे कॉल रिसीव हुई, उस पर उन्होंने दस मिनट की कॉल थी, उसमें उन्होंने काफ़ी चीज़ों को वेरीफाई किया, कार्ड नंबर पूछा, इसके अलावा उन्होंने पूछा कि जी हम एक ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, वो बताएं किस कितने अमाउंट की ट्रांजैक्शन हुई है, और एक कोड भी जो है वो जनरेट होके शो हुआ और वो मैंने उनको प्रोवाइड किया। तो बात ये है कि जब आपने PayPal का अकाउंट क्रिएट करना है UAE में digital nomad की बेस पर, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने Emirates NBD की बेस पर करना है। सेकेंडली आप लोगों ने ट्रांजैक्शन ज़रूर करके देख लेनी है ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि यार ये मेरे अकाउंट में कोई इशू तो नहीं है। और सेकेंडली आप लोग इस PayPal में पेमेंट रिसीव करने के लिए किसी को भी अपनी ईमेल दे सकते हैं PayPal की, और वो आपको ट्रांसफ़र कर सकता है अमाउंट्स, कोई भी किसी किस्म का इशू नहीं होगा। और ये बात मैंने कंफर्म भी की है हेल्पलाइन पे, आप भी कंफर्म कर सकते हैं इनकी लाइव चैट से। अगर आपकी वेरिफिकेशन मुकम्मल हो गई है तो आपको कोई भी बैलेंस सेंड करे, आप किसी को सेंड करें, किसी किस्म का इशू नहीं होगा। आप इसको अपने अपवर्क के साथ भी लगा सकते हैं, जो आपका फाइवर का अकाउंट है उसके साथ भी लगा सकते हैं, किसी किस्म का आपको इशू नहीं आएगा। और फिर PayPal से अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सो I hope so कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी और PayPal का भी आप लोगों को पता चला होगा कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आप लोगों को ख्याल रखनी है जब आप digital nomad पे यहाँ पर आएंगे और आपने अपना अकाउंट क्रिएट करना है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक्टिविटी में ये सारी इन्फॉर्मेशन दिखा रहा है। इनकी मोबाइल एप्लीकेशन भी मैंने डाउनलोड की हुई है और उसको भी मैंने यूज़ करके देखा है। ट्रांसफ़र फंड्स कर सकते हैं यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं। रिक्वेस्ट का ऑप्शन है, सेंड का ऑप्शन है, ये सारे ऑप्शन आपके सामने हैं। इसको यूज़ करें और यूज़ करने के बाद मुझे बताएं कि अगर आप लोगों को किसी किस्म का भी प्रॉब्लम आता है तो कंसल्टेशन कॉल भी बुक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आप फ्रीलांसिंग के रिलेटेड डिस्कशन करना चाहते हैं, करियर के रिलेटेड, या फिर आ, ये जो digital nomad की सीरीज़ हमने स्टार्ट की है उसके मुतालिक, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम जूम के ऊपर आकर आपका मसला सॉल्व कर सकते हैं। So thank you so much for watching and I will see you in the next one.